वेल्कम टू गार्गी क्लासिज राजस्थान हिस्ट्री के अपन बात कर रहे हैं जिसमें आज अपना टॉपिक रहेगा चोहान डाइनेस्टी चोहान जो राजवन्ष रहा है राजस्थान में उसके बारे में बात करेंगे आज इसका पार्ट वन रहेगा यह थोड़ा कर रहे हो उन सबी इक्जाम से लिए उपरेंट के लिए चाहे हैं और ब्ली इच्छानल को अभी तक सब्सक्राइब है तो प्ली शक्राइब करा और चैनल को प्रोमोट करो जिससे के हमें एक मॉटिवेशन मिलता रहे और आपके लिए बढ़िया क्वालेटी के वीडियो औ सब्सक्राइब देख लिए उसका वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक भी शेर किया है अभी तक आपने नहीं देखा है तो प्लीज आप देख लो और एक क्वेस्चन बार-बार यह आ रहा है कि क्या यह एक्जाम यह जो सीरीज आप चला रहे हो किस-किस के मुझे लिए इंप्वोर्टन्ट है उनका दिस्क्रिप्शन बॉक्स मैं आप आराम से बड़ सकते हूं नोट्स बनाओ आप अपने खुद के हेंड़ी नोट्स बनाओ तो ज्यादा एफ्यक्टिव रहेगा क्योंकि अल्टिमेटली पीडिएफ से आप रिवाइस नहीं कर स कहा रगा आपको कहा समझ में आई वो चीजिए समझ रहे हैं मेरी बात को पीडियाफ एवैलेबल होगी डेफिनेटली पर आप खुद से अपने हैंड मेड नोट्स भी तैयार रखो की वर्ड के साथ में ठीक है चलिए स्टार्ट करते हैं तो चोहांस जो है इनको चोहांस इसलिए बोड़ा जाता है यह वर्णाकिलर वर्णाकिलर का मतलब हो गया अपने खुद की जो लॉकल लेंग्विज है उसकी आधार पर इनको चोहांस बोल दिया गया बट यह इसका बे वर्णाकिलर चोहां जो है इनके बारे में चंदरवर्दाई का जो खुद का लिखा हुआ एक बुक है एक ग्रंथ है जिसका नाम है प्रत्वीराज राषव उसमें चोहांस की बारे में जो ऑरिजन की अपन ने थियोरी पड़ी थी कि अगनी कुंढ हुआ था ठीक है कहां प्रत्विराज रासो उसमें तो इस बारे में कोई मैंशन नहीं मिलता पर जैसे ही सेकंड वर्जन आता है मतलब अपडेटेड वर्जन आता है तो उसके अंदर यह चीज मेंशन की जाती है कि चोहानों का जो ओरिजन है वह अग्निकुंड से ही है 15th century में हमीर महाकाव्य के बारे में जो बात आती है 15th century में जो नयानचंदर सूरी ने लिखी थी उनके अकॉर्डिंग और जयानक एक और स्कॉलर थे प्रत्विराज चोहान के टाइम पे जिनका नाम था जयानक और नयानचंदर सूरी जिन्होंने हमीर महाकाव्य लिखी इनक दिलेना हमीर महाकाव्य किसका नयानचंदर सूरी का और जयानक का प्रत्विराज विजय है इसमें चौहानों को सूर्यवंशी बताया गया है सूरियवंशी मतलब सूरेज के सक्सेसर्स बताये गये हैं और इस बात को सपोर्ट किया है पंडित गौरी शंकर ओजा ने गौर वरदाई ने लिखी वो सपोर्ट करती है बिजोलिया का जो इंस्क्रिप्शन है बिजोलिया का जो शिलालिक है जो 1170 में लिखा गया था वो और साथ में डॉक्टर दश्रत शर्मा इनके अकोर्डिंग देखा जाए तो चोहांच जो थे इनका ओरीजन अकर देखा जाए तो ओरीजन माना गया कहां से अही अही चत्रपूर जो आज के टाइम का नागोर है उसको अही चत्रपूर बोला जाता है और यह जांगल प्रदेश जांगल प्रदेश की कैपिटल थी उस टाइम पर ठीक है तो यह चीज मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं कि बिजोलिया इंस्क नेम्स में रिपीटिटली बता रहा हूं जांगल प्रदेश और यह मेवाड इनके बारे में मैं अल्रेडी जोग्राफी में वीडियो बना चुका हूं उसका भी लिंक में शेयर कर रहा हूं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर देख लेना आप उसको तो जांगल प्रद इस नाम क्या चल रहा है नागोर फिर आगे देखें चोहानों के बारे में तो इनका शुरुवात जो हुई वो अही चत्रपुर से हुई यह अपने अल्रेडी देख लिया अही चत्रपुर से इनकी शुरुवात हुई और धीरे-धीरे इनकी टेरिटोरियल जब एक्सपें छोहानों का जिस पर्टिकलर रीजन में या फिर जो चोहानों के अंडर में आने वाला पूरा रीजन था उसको बोल दिया गया सपाद लक्ष क्या बोल दिया गया सपाद लक्ष ये अपने को ध्यान रखना है जो भी चोहानों की डाइनस्टी है उस डाइनस्टी को अगर चोहानों राजस्थान के या फिर इंडिया के जो चोहान्स हुए है राजपूत क्लेन के उसमें चोहानों की जो मेजर डाइनस्टी हुई है वो इनके अलावा हाडोती के जो चौहान थे हाडाज ठीक है हाडाज भी लिखा मिलेगा और हाराज भी लिखावा मिल जाएगा तो confuse मत होना तो यह major clean या major branches रही चोहानों की राजस्थान में और इसके अलावा और कॉनके सी branches थी अपने यहाँ पर देख सकते हैं देखो चोहां जो थे इनका origin कहां से सपादलक्स वाले सांभर वाले region से अही चत्रपूर नागोर जो इनकी capital हुआ करती थी तो इसकी चोहांस ओफ रंथबोर के बारे में नेक्स्ट वीडियो में आएगा आएगा आपके पास में तो चोहांस ओफ नाडोल जो थे इसकी तीन ब्रांचे निकली जालोर में सिवाना में और बुंदी में बुंदी वाली जो ब्रांच थी उसी का एक और extension निकला कोटा में तो ये तो हाड़ाज हो गए ठीक है सिवाना वाले यहीं पर खतम हो गया और जो जालोर वाला था जालोर वालों की एक ब्रांच और निकली वो पहुंची सिरोही में तो ये टोटल अपन ब्रांचिंग देख सकते हैं चोहानों की राजस्तान में जिनमें major की बात करें तो उनमें सबसे पहला आता है चोहान्स ओफ साकम्री चोहान्स ओफ साकम्री की अगर अपन बात करें तो यहां से चोहानों की यह जो ruling capacity थी या इनका एक तरीकी जो शुरुआत बोली जा सकती है तो सबसे पहला जो person था eminent personality of चोहान डाइनस्टी वाज वसुदेव इन्होंने 6th century में चोहान डाइनस्टी को establish किया था इनको founder of साकम्री ब्रांच of चोहान्स के बारे से भी नाम से भी जाना जाता है और इन्होंने establish कब किया था 551 CE क्या फिर AD भी लिखा हुआ मिल सकता है common era AD ठीक है एक mythological story आती है जिसके according यह बताया जाता है कि वसुदेव जो है इन्होंने सांभर लेग को बनाया ठीक है अब सांभर लेग बनी कैसे उसकी एक mythological story है वो यह कि प्रित्वी राज विजय जैनक की है जैनक कौन है प्रित्वी राज चोहान के मतलब court point थे court scholar थे उनके मतलब पूरे court में बैठते थे वो तो उन्होंने यह बुक लिखी प्रित्वी राज विजय तो उसके according उस book के according एक mythological story निकलती है वो यह बताती है कि जो सांबर जील है वो वसुदेव को एक supernatural power ने दी जिसका नाम था विद्याधर ठीक है कहने का मतलब कोई उपर से देवत्रा और उन्होंने यह सांबर लेक बना करके दी वसुदेव को कि आप इस लेक के आसपास में अपने empire को बढ़ा सकते हो लोगों क कि यहां पर welfare ensure कर सकते हो तो प्रत्वी राज विजय के according यह बात बोली जाती है फिर वसुदेव के बाद में और भी बहुत सारे rulers है जिनके नाम अगर आपन देखें तो जैकाज हो गया विग्रह राज फरस्ट चंद्र राज फरस्ट गोप चंद्र राज यह आए अगर important note की बात की जाए तो जीनमाता सीकर डिस्ट्रिक्ट में अगर आप एनच 11 से जोगी अभी एनच के नमबर चेंज हो चुके हैं अगर आप सीकर की तरफ जाओगे तो बीच में गोरियां करके गाउं आता है ठीक है तो गोरियां से आप रवासा साइड में जब कट लोगे तो उस तरफ आता है जीनमाता तो ये चोहानों की फेवरेट डेटी मतलब कुल देवी रही है ठीक है चोहानों की गुल देवी का नाम आए चोहानों की तब तो बात आएगी जीनमाता गुवक जो की सामन्त थे किसके प्रतिहार किंग नागबड ये सबसे ज़्यादा परड़ी डिसकस कर चुके हैं तो प्रतिहार किंग नागबट सेकंड थे उनके सामन्त थे जिनका नाम था गुवक उन्होंने वो इसी चोहान डाइनिस्टी से अपना रिलेशन रखते थे यह धान रखना आपने वो गुवक किस डाइनिस्टी से रिलेशन रखते थे चोहान डाइनिस्टी से जो कि नागबट सेकंड के सामन्त थे उन्होंने रगुनात गड़ हिल्स पे सीकर में है यही जीनमाता के पास में हर्षनाथ टेंपल भी बनवाया तो हर्षनाथ टेंपल में वहाँ पर इंस्क्रिप्शन भी लिखाई गई कि हाँ यह किसने बनाया चौहा दिया गया इंस्क्रिप्शन तो हर्षनाथ टेंपल में ही इंस्क्रिप्शन मिलती है तो वह चोहानों से रिलेटेड ही हो गई फिर जो इंपोर्टेंट रूलर या किंग आते हैं चोहान डाइनेस्टी के वो है विग्रे राज सेकंड इन्होंने सपाद लक्ष पे रूल किया 1956 AD से और शुरुवाती जो चोहान्स थे इनमें सबसे ज़्यादा कैपेबल रूलर यही थे और इन्होंने मूल राज चालु मूंध्य को हराया था साथ में इन्होंने आशापूरा माता टैम्पल का भी इस्टैवलिश्मेंट कर आया कहां पर बढोच करके जगए है वहां पर आशा माता आशापूरा माता टैम्पल और यह इनकी फैमिली की फेवर डेयती थी lasa ago चोहनों की थी और पर्टिक्लर अगी इनकी फैमिली की बात की जए तो विग्रह राज सेकेंड ने अपनी फैमिली की जो माता मतलब एक टरीक ay if बोल सकते हैं कि हमारे परिवार की माता हमारे परिवार का देव तो वो बनाया गया वो माता थी आशा पूरा माता है और ये temple बनवाया गया था विग्रह राज 2nd के द्वारा ये जो पूरी information है विग्रह राज 2nd से related ये मिलती है हर्षनाथ temple की जो inscription है जिसके बारे में मैंने बताया कि गुवक जो चोहान डाइनिस्टी से relation रखते थे और पतिहार किंग नागभट 2nd के सामन्त थे तो गुवक ने ही हर्षनाथ temple को बनवाया था और हर्षनाथ temple को जब चोहान डाइनिस्टी का ही अगर कोई बनवाएगा तो वह डेफिनेटली वहाँ पर कुछ ना कुछ गुदवाएगा लिखाएगा अपने प्रेज करवाएगा तो वह जो information है वह अपने को कहां से मिलती है और यह inscription के बारे में आडन कल्चर में अपने डिटेल में study करेंगे इनके अपर भी question पूछ लिया जाता है next है अजयराज फिर विग्रा राज first और अजयराज के बीच में और बी खिंग आये बट important है अजयराज अजयराज है वह प्रत्विराज first के बेटे अब देखो आप पृत्विराज चोहान जिनकी जो famous है historically वो है पृत्विराज third ठीक है अभी बात हो रही है पृत्विराज first के बेटे अजयराज की ठीक है अजयराज ने चोहान kingdom को overextend किया और 1113 AD में अजयमेरू नाम से जगह जिसको आज अजमेर बोलते हैं वो establish किया और उसको अपनी capital बना ली और इन्होंने अजमेर के अंदर ही अजयमेरू में ही तारागड फोर्ट बनाया तारागड नाम से famous भी है आप अजमेर जाओगे तो बिल्कुल center अजमेर के मतलब देख सकते हो आराम से दिखता है इन्होंने coins भी issue किये silver और bronze के coins issue किये और जो silver coins थे उनको अजय देव नाम से जाना गया ठीक है अजय देव नाम से silver coins को जाना गया और कुछ coins ऐसे थे जिनके ओपर अजय राज की queen जिनका नाम था सोमल देवी उनका भी नाम गुदा हुआ था ठीक है कुछ coins ऐसे भी थे जहां पर इनकी wife इनकी queen सोमल देवी उनका नाम भी ग ये खुद तो शैव religion को follow करते थे मतलब शैव दरम जिसमें शिव जी के बारे में पूरी पूजा होती है उसको follow करते थे बट ये thoughts से secular थे secular होने का क्या एक evidence मिलता है कि इन्होंने gold donate किया था जैन temple पाहर सुनाज जी के temple को तो इस चीज़ से क्या समझ में आता है कि खुद तो शैव religion को follow कर रहे थे पर इन्होंने साथ में other religions को भी बढ़ने दिया ऐसे नहीं कि रोका मारा काटा या फिर कुछ और even donation और दी नेक्स्ट है अर्णोराज जिन्होंने 1133 से 1155 तक रूल किया इन्होंने जो टॉक्स invader थे देखो तुरकों ने हमेशा से कोशिश की थी मतलब इंडिया वाली इंडियन सब कॉंटिनेंट पर अटेक करने की टॉक्स ने तो उनको क्या किया उनको कैसे भी करके रोकने के स्कान पाता तक्सका उसको अर्णोराज ने रोका अर्णोराज का दूसरा नाम है आना जी अ हमारजी नाम से बलबनाने के लिए आनसाघर टे मेंजोग्राफी बात कर चुका हूं वहीं पर सुभाजई गारडन है इसको दूलत बाग भी स्क्र में वरा टेमपल भी बनाया ह सारी चीज़ अपने बात कर चुके हैं ज कॉट में इंपॉर्टेंट स्कौलर्स वेठते थे उन्हें बात कर प्लेदर शुआ करते थे अना जी के कोट में बैठते थे आना जी को इनके बड़े बेटे ने जगदेव नाम से जो टे उन्होंने इनका मरडर कर दिया इनको मार दिया था जबकि यह जो अजयर आस्थे इन्हों पीसर देव भी बश्ते हैं किया था जैसे ही एक ज्यादा होने लगी तो अनाजी को तो अन्या अलोड़ी और खुद चले गए वनवास मतलब सनया सास्रम उन्होंने ग्रेंठ किया था पिर अन्यांजी के बाद में इंपॉर्टन्ट जो King आते हैं, Ruler आते हैं, चोहान डाइनेस्टी के वो हैं विग्रह राज जिनको बीसल देव भी बोलते हैं पेही जगाओं पे बीसल देव भी लिखाओं मिल जाएगा तो इनको बीसल देव भी बोलते हैं विग्रह राज 4th को और इनका टाइम रहा 1158 से 1163 AD का इन्होंने चोहान टेरिटरी को और जाद एक्सपेंड किया और जो तोमर्स का रूल चल रहा था कहां पे दिल्ली में उनको हरा करके दिल्ली को भी इन्होंने कैप्चर कर लिया था ठीक है विग्रह राज 4th ने इनके टाइम ये बहुत ही अच्छे राइटर भी थे इन्होंने क्या एक्टिविटीज की अगर कॉम्पोजिशन पॉइंट आफ इसे देखे तो वो आगे बात करेंगे तो इनकी जो राइटिंग स्किल्स थी उसको ध्यान में रखते हुए जयानक भट ने इनको कवी बांधव भी बोला तो ये कई बार अब्जेक्टिव टाइप एक्जाम में पूश्टिया जाता है कि कवी बांधव विग्रह राज 4th को किस ने बोला तो जयानक भट ने बोला था इन्होंने एक स्कूल का निर्मान करवाया कहां पर अजमेर में पर जैसे ही टाइम भी था और जब टॉक्स का रूल आया इंडिया में और सबसे पहले आया थी स्लेव डाइनेस्टी गुलाम वंच उसके जो कुतुब उद्दीन एबक थे उन्होंने इस सरस्वती कंठा बरन संस्कूल उसको तुडवा करके और वहां पर बना दिया धाई दिन का जोपड़ा नाम की एक मौस्क मस्जिद बनवा दी ये राजस्तान की पहली मस्जिद थी ठीक है और अगर आप कभी गए हो या फिक कभी मौका मिले आपको की आप दरगा जाओ ख्वाजा मौने दिन चिस्ती की दरगा अजमेर तो वहां से थोड़ा आगे जाओगी तो अंदर जा करके फिर आता है धाई दिन का जोपड़ा और वहीं से अगर आप देखोगे तो पूरी हाइट के ओपर तारागड भी वहीं दिख जाएगा आपको अगर इनकी कॉम्पोजिशन की बात करें विग्रा राज जिनको एक अच्छा राइटर देख करके जायानक ने इनको टैग दिया कभी बांध हो तो इन्होंने क्या लिखा ऐसा तो इन्होंने एक नाटक लिखा जिसका नाम था हरी के ली जो कि संस्कृत में एक ड्रामा रहा और इसका बेस क्या था किस पे बेस था ये एक तरीके की कॉमेंटरी थी किस पे कीरत अर्जुनिया कीरत अरजुनिया जो भारवी ने लिखी थी कीरत अरजुनिया उसके उपर ये हरी के लिए नाटक लिखा किसने विग्राराज फोर्थ ने संस्कृत में और ये जो कीरत अरजुनिया जो नाटक है ड्रामा है ये किसमे बेज़ड है अरजुन और लॉर्ड शिवा के बीच के क निकाल दिया गया था वनवास मिला था तो उस टाइम पे इनको जब अपनी स्ट्रेंथ गेन करनी थी तो अरजुन ने गांडिव लिया था ठीक है तो उस चीज के लिए गांडिव वाला एपिसोड आपको याद होगा उस चीज के लिए जो कंबेट वाला जो पूरा इश्यू पूरा एक सीन है उस सीन को देमन्स्ट्रेट किया हरीकेली में विग्रराज फोर्तने ये जो सरस्वति कंठावरन संस्कृत स्कूल थी इस स्कूल की दिवारों पर जो कि आज धाई दिन का जौपड़ा है उसकी दिवारों पर ये जो हरीकेली नाटक है इसकी कुछ लाइने अभी भी देखने को मिलती है ठीक है? Some lines from हरीकेली ड्रामा can be seen even today on the walls of धाई दिन का जौपड़ा ठीक है? ये paint की हुई है वहाँ पर आगे देखें तो इनके court member थे सोम देव वो एक अच्छे writer थे तो उन्होंने लिखा ललित विग्रे ड्रामा ललित विग्रे नाम से एक ड्रामा लिखा किसने सोम देव ने इनके अलावा इनके कोट में विग्राराज फॉर्थ बीसल देव की कोट में नर्पती नाल करके एक राइटर हिस्टोरियन बैठते थे उन्होंने बीसल देव रासो लिखा यह जो टर्मिनलोजी है इन टर्मिनलोजी के बारे में अलक्सिक वीडियो बनाऊंगा अर्टन कल्चर में जहां पर लिट्रेचर अपन कवर करेंगे राजस्थान का ठीक है तो नर्पती नाल ने क्या लिखा बीसल देव रासो यह नाम एजटी यहां पर पिक कर लो वहां पर आयम नाम से जो कौन से डिस्ट्रिक में लोकीटेड़ आभी टॉंक में आगा में इनका जो रूल था इस रूल को चौहांड डायनिस्टी का गौल्डन अरा भी बोला जाता है ये बहुत है important factor ये ध्यान रखना आपने को कि चोहान डाइनिस्टी का golden era किस ruler के अंडर में consider किया जाता है तो वो है विग्रह राज फोर्थ और उनका sub name या दूसरा नाम क्या है बीसल देव फिर विग्रह राज फोर्थ के बाद में next जो important ruler आते हैं वो हैं प्रत्वीराज 3rd जिनका रूल रहा 1177-1192 और 1192 से फिर सल्तनत डाइनेस्टी शुरू हो जाती है जिसमें पहली सल्तनत डाइनेस्टी में आते स्लेव गुलाम और वो गुलाम कौन थे उनके बारे में आगे देखते हैं देखो यह प्रत्वीराज 3rd जो थे इनके पिता का नाम था सोमेश्वर और इनकी माता का नाम था करपूरी देवी इनका जन्म हुआ था अनिल पाटन गुजरात में और जब यह छोटे थे तब इनके पिता की डैथ हो गई थी तो उस परिस्तिति में क्या हुआ था इन्होंने करपूरी देवी करपूरी देवी जो प्रत्वीराज चोहान की तो क्या थी माता और यह कहां से थी यह थी अनंग पाल तोमर की बेटी जो क अब छोटी सी उम्र में जब सोमेश्वर मतलब पूरा प्रत्विराज चोहान चोटी सी उम्र में थे तबी इनके ओपर पूरा राजका जाके गिर गया तो करपूरी देवी ने सोचा की मेरे बच्चे को कैसे भी गरके प्रटक्ट करना और एड्मिनिस्टेशन के अंदर इ फिर कुछ टाइम बाद में ही 1178 में ही प्रत्विराज थर्ड ने एड्मिनिस्टेशन को अपने हाथों में ले लिया और कुछ रिलाइबल ऑफिसर्स को पॉइंट किया जिनमें से एक थे प्रताप सिंग एक रिलाइबल ऑफिसर्स जिनको पॉइंट किया था प्रत्विरा dynasties हैं या फिर जो भी rulers हैं इनको हरा करके और उनकी जमीन या फिर जो कुछ भी है उनको मेरे empire में मुझे join करना और बड़ा बनना है तो इन्हों ने एक mission launch किया that was name that has name that had name digvijay दिगvijay नाम का एक mission इन्हों है start किया जिसका target था कि आसपास के जितने भी rulers हैं उनको हराओ और उनके राज्य को हरपो या फिर उनको कहो कि आप मेरे अंडर में काम करो तो इस चक्कर में 1182 और 1184 AD किताके इन्होंने नागारजुन बंडनायक इनको crush किया बहुत बुरे तरीके से हराया और साथ में परमर्दी देव जो की माहुबा के चंदेल डाइनिस्टी के थे उनके साथ भी इनके लड़ाई हुई और उस लड़ाई के अंदर आला उदल ने परमर्दी देव की तरफ से लड़ाई की प्रत्विराज चोहान के अगेंस्ट में मैं फिर से बोल रहा हूँ 1182-84 तक कि इन्होंने दिगविजय जो मिशन चलाया था उस दिगविजय मिशन में 84 के टाइम पे नागार जुन बंड नायक जैसे बड़े बड़े साशों को भी हराया और साथ में इन्होंने माहुबा के चंदेल शाशक परमर्दी देव से भी लड़ाई की और उस लड़ाई में आला उदल नाम का एक पेर था ब्रेव थे ये किसके रिप्रेजेंटेटिव परमर्दी देव और इन्होंने बहुत शानदार चैलेंज दिया था प्रत्विराज थर्ड को कहते हैं बहुत ज़ादा नुकसान किया था और आज भी माहुबा वाले रीजन में इनकी पूजा होती है स्टोरियां बहुत सारी हैं स्टोरीज बहुत सारी हैं ये भी बताते हैं कि माहुबा में आला उदल के लिए एक specific chalk मतलब एक बड़ा area allocated है जिस पर घोड़े पर बैठे हुए हैं तो वहाँ पर अगर कोई बारात भी निकलती है तो दूलहा घोड़े से नीचे उतर जाता है या फिर घोड़े पर बैठके नहीं जाता है क्योंकि इनकी disrespect हो जाएगी नहीं तो इतने brave थे इनका बहुत नाम चलता है आज भी प्रत्विरा चोहां का ये जो दिग विजय वाला जो पूरा मिशन चला इसमें इन्होंने बहुत सारी fights लड़ी तो इसलिए इनको अलग-अलग titles भी मिले और टाइटल क्या-क्या थे दल पंगुल विश्व विजेता राय पिथोरा दीज आर वेरी important titles आप इनको note down कर लो remember कर लो revise करना बार-बार क्योंकि यह चीज पूछी आती है कि दल पंगुल विश्व विजेता और राय पिथोरा ये टाइटल किस king ने लिए थे तो वो कौन थे प्रत्विराज 3 प्रत्विराज 4 जिनको बोला जाता है अब है कुछ important battles जो प्रत्विर struggle फिर उसके बाद में अपने राठोड ऑफ जोदपुर मारवार वाले शुरू किये थे तो वहां पर भी जैचंद का नाम आता है कि इसी के successor है ये पूरे के पूरे राठोड जो है तो कन्योज के बारे में आप थोड़ा बुद्ध फेमेलियर प्रिवियस लेक्चर से हो च स्वी राठ चोहान इस जैचंद की बेटी संयोगिता के स्वैमवर में पहुंच गया और संयोगिता को उठाके ले आया और लाकर के फिर इसने शादी कर ली खुछ से तो इस सक्कर में जैचंद और ज्यादा चड़ गया और इसी के साथ में बैक टू बैक महम्मद गोरी न अपने बात कर ली यह बाद में जैचंद को भी मौम्मद गोरी मार देता है ठीक है तभी तो भागना पड़ता है तभी तो राठोड पहले दुआर का पहुंचते हैं फिर राठोड वापिस आता है पाली मारवाड में इस तरीके से पूरा सीक्वेंस आपन अल्रेडी डिस प्रत्विराज राठोटारा को 21 पता नहीं कितने अटेक बताते हैं बट इंपोर्टन्ट दो बैटल से जिसमें फर्स्ट बैटल ऑफ तरही तरही का पहला बैटल जिसमें मौमद गोरी और प्रत्विराज चोहान की सेनाय आमने सामने थी और 1191-91-80 में यह बैटल हुआ थ इनका नाम था गोविंद राज इनके अटेक से प्रत्विराज इसको मौमद गोरी को चोट पहुंची इंजर्ड हो गया था और यह फिर वहां से भाग गया अब यहीं पर मिस्टेक होती है जो की इंडियन हिस्ट्री को पूरा बदल के रख देती है कि मौमद गोरी पे फॉलो गोरी गोरी को फॉलो नहीं किया नहीं तो वहीं की मार देता तो काम खतम हो जाता हुआ क्या गोरी फिर से रिपेर होके आया पूरा एकदम दलबल के साथ में शामदान दंडवेद सब कुस तयार कर लिया पढ़िया से बढ़िया अपनी होर्से से सेना तयार कर दी और अटेक कर दिया किस पे वापिस से प्रत्विराद चोहान पे और दूसरा बैटल होता है 1192 में जिसका नाम दिया जाता है Second Battle of Tarai इस battle के अंदर प्रत्विराद चोहान की हार होती है और इस हार के साथ साथ में जो चोहान डाइनस्टी है वो दिरे दिरे गिरना शुरू करती है डिक्लाइन शुरू हो जाता है और अब टर्क्स का रूल आ जाता है 1192 के बाद में डेली में आप देखते हो अब जब अपन medieval history पड़ेंगे तो सल्तनत dynasty सल्तनत इरा आ जाएगा सल्तनत period शुरू हो जाता है ये हो गया प्रत्विराद चोहान का दिग्विजय वाला जो mission था उसका एक तरीके से end अब प्रत्विराद चोहान से related कुछ important or facts देख लेते हैं अपन हमीर महा काव्य के according प्रत्विराद चोहान को पकड़ लिया गया था और मार दिया गया था अब प्रत्विराद चोहान से इस battle के बाद में क्या हुआ उस से related कुछ stories अपन discuss करते हैं तो एक तो ये बताया जाता है हमीर महा काव्य में कि प्रत्विराद चोहान को capture कर लिया मार दिया फिर इस में आगे देखें तो प्रत्विराद चोहान को चंदरवरदाई के साथ में गजनी ले जाया गया प्रत्विराज चोहान और चंद्रवर्दाई जो इनके court point थे जिन्होंने प्रत्विराज रासो लिखी थी उनको साथ में लेके और गजनी ले गए थे और वहाँ पर ले जा करके प्रत्विराज चोहान को कर दिया अंधा और अंधा करने के बाद में फिर मुहम्मद गोरी को ये पता पड़ा कि प्रत्विराज चोहान शब्द बेदी भाण में एक्सपर्ट है शब्द बेदी विद्या में शब्द बेदी कैसे आप आवाज जिधर दोगे उस तरफ आँख मुंद करके आँखे बंद करकर के तीर चला दे और वो एक्यूरेट निशाने पर जाए तो इस चीज को चेक करने के लिए प्रत्विराज चोहान को क्या कर दिया अंधा दो करी दिया और अंधा करने के बाद में फिर मुहमद गोरी बोलता है कि अब तुम मुझे मारो तो इस बात के लिए चंदरवरदाई ने प्रत्विराज चोहान को गाइड किया क्योंकि प्रत्वीराद चोहान तो अंदा था फिर प्रत्वीराद चोहान को चंधरवर्दाई ने guide किया और क्या कहा वो देखने वाली बात बहुत interesting बात है कि मान लो यहां पर और यह बैठ गया मुहम्मद गोरीर यहां पर है प्रत्वीराद चोहान ता उपर सुल्तान है मत्चुकुरे चोहान मतलब चार बांस जितनी हाइट 24 गज चार बांस और फिर 24 गज और 8 उंगल इतनी हाइट पे बैठा है तुम्हारा सुल्तान जिसका नाम है मुहमद गोरी अब चोहान तू तेरी तीरबान उठा और उसको उडाते चुगे मत और यह फिर किया तो जैसे ही यह चलाया तीर तो मुहमद गोरी के जाकर लग गया और मुहमद गोरी का बताया जाता है उसी टाइम पर डैथ हो गई थी उस तीर से अब बात करते हैं यह तो हो गई इनकी स्टोरी के बारे में आगे देखते हैं चंदरवर्दाई जो की स्कॉलर थे पृत्विराज चौहान के टाइम पे बहुत ही इंपोर्टन्ट स्कॉलर रहे हैं उने प्रत्विराज रासो बुख लिखी जिससे ये पूरी story देखने को मिलती है ये चंदरवर्डाई क्या हुआ चंदरवर्डाई को सात मे ले गए थे गजनी प्रत्विराज चौहन के साथ में तो ये जो incomplete प्रत्विश रासो थी इसको complete किया चंदरवर्दाई के ही दोस्ते को जिनका नाम था जलहन उन्होंने फिर complete की तो first part प्रत्विराज रासो का चंदरवर्दाई और इसको complete किया गया second part अपन बोल सकते हैं इसको दिया जलहन है यह ध्यान रखना आपने को जयानक जो बहुत important scholar रहे हैं जिन्होंने प्रत्विराज विजय नाम की एक book लिखी इनके अलावा other scholars जो प्रत्विराज चोहान के court में बैठते थे वो ऐसे थे विद्यापती गौड, जनारदन विश्वरूप, वागीश्वर और प्रत्वी भट यह important scholars थे प्रत्वी राज चोहान के court में तो यह आप ध्यान रखना इनके नाम अब देखते हैं कि अलग-अलग जो अरब scholars रहे हैं, अरब scholars ने भी अब चंदरवरदाई और यह जो थे, यह जो चोहान scholars थे, चोहान कोर्ट के अंदर जो बैठते थे, अब अरब scholars का क्या कहना है वो देखते हैं, मिनास उस सिराज, यह इन्होंने लिखी है, किताब उसका नाम है तबकत ए नासीरी, क्या नाम है तबकत ए नासीरी, मिनास उस सिराज ने, इन्होंने यह कहा, कि जब सेकंड बैटल ऑफ तरही खतम हुआ, जिसमें प्रितुराज चोहान हार गया था, तो भाग रहा था, तो भागते टाइम पे, जान बचा के भागते टाइम पे, सि पर इसको वापिस वहाँ पे बिठा दिया गया था, एक तरीके से, सबोर्डिनेट बना करके, और सबोर्डिनेशन में आके अंडर प्रेशर और फिर बाद में हुमिलियेशन देखने की वज़े से, प्रितुराज चोहान ने सुसाइड कर लिया, यह यह बताते हैं, अब य यह चीज अपने लिए मैटर नहीं करती, कि कैसे मरा, कि हमरा अपने को यह ध्यान रखना है, कि किसने, किसको, मतलब कैसे मरा और यह चीज किसने बताई है, वो देखने वाली बात है, क्योंकि यह डिबेटेबल चीजे हैं, कैसे मरा, इसके अंदर, यहीं पर अपने सामने अपने लिए इंपोर्टन क्या चीज है, कि एक्जाम में अपने पास में क्या आती है, वो चीज अपने को डिलेवर करनी है, डिबेटेबल कुशन के अंदर अपने को जाना ही नहीं है, ख्वाजा मुहिन उदीन चिस्ती की दरगा, जो आप देखते हो, वो खुद इंडिय आये थे पृत्विराद चोहान के रूल के टाइम पर ही, ठीक है, इन्हीं को पृत्विराद चोहान ने स्वेज दिया था कि आप यहां पे अपने इस्ट बीश्मेंट सेट ल कर सकते हो, पृत्विराद चोहान ने खुद ने पितोरागड नाम से एक गड़ बनवाया, अपने खुद के गुलामों को अपने खुद के जो एक कहते है ना क्यादों को बिठा के चला गया उनमें से एक क्यादा था कुतुबुद्दीन एबग इसलिए इसकी डाइनेस्टी को क्या बोल दिया गया था गुलाम वंच स्लेव डाइनेस्टी स्लेव गुलाम गुलाम किस तो डाई दिन का जोपड़ा ध्यान रखोए सको डाई दिन का जोपड़ा ये तो है राजस्थान की फुर्स्ट मॉस्ट और कुवातु- इस्लाम क्या है इंडिया की फुर्स्ट मॉस्क और दोनों चीजें चोहान डाइनिस्टी के केंग्स दुआरा बनाएं गई कोई ना कोई इस्टाप्लिश्मेंट को डेमॉलिश करके फिर बनवाई गई मॉस्ट्स हैं ठीक है तो इस तरीके से यहीं पर आज अपना कवर होता है साकंब्री के चोहानों की अजमेर वाली ब्रांच ठीक है अब नेक्स्ट अपन बात करेंगे रन्थंबोर के चोहान हाडोती के चोहान इनकी बारे में नेक्स्ट वीडियो में आपसे बात करूँगा है ठीक है आई होप आपको बहुत अच्छे से पसंद आई होगी यह वीडियो तो शेयर करो, कमेंट करो, लाइक करो चैनल सब्सक्राइब करो प्रमोट करो चैनल को गिव उस बूस्ट थैंक यू वरी मैच पर वाचिंग दिस वीडियो